नमस्ते दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आज हम आपको Shirdi के Sai Baba और Manik Prabhu की एक कहानी के बारे में बताएंगे। एक बार की बात है, सदगुरु Manik Prabhu जी और उनके भाई यानी कि ताता साहेब एक महल में बैठे हुए थे। तभी अचानक एक फ़कीर उनके पास आए और कहने लगे, भिक्षाम देही, भिक्षाम देही। वे फ़कीर Manik Prabhu के सामने पहुंच गए और भिक्षाम देही, भिक्षाम देही कहने लगे। Manik Prabhu जी के भाई तात्या साहेब उस कटोरे को पैसों से भरना शुरू कर दिया। जैसे तात्या साहेब उस कटोरे को पूरा भर लेते, वो अपने आप ही खाली हो जाता। तब Manik Prabhu जी ने अपनी आंखें बंद करी और दिव्य दृष्टि से देखा, ये फ़कीर कौन है। तब उन्हें पता चला ये फ़कीर कोई नहीं बल्कि Shirdi के Sai Baba है, उनकी परीक्षा लेने आए हैं। तब Manik Prabhu जी ने अपनी आंखें खोली, मुस्कुराए और वो फ़कीर का कटोरा अपने पास लेके आ गए। उस कटोरे के अंदर Manik Prabhu जी ने पांच खजूर रखे और कुछ फूल रखे और उस फ़कीर को दे दिया। उस फ़कीर ने यानी कि Sai Baba ने वो पांच खजूर उठाए और फूल फेंक दिए। बोला, बेटा मेरा इतने में बस हो गया। और वो फ़कीर यानी कि Shirdi के Sai Baba मुस्कुराए और Manik Prabhu से कहा, बेटा तुम लोगों का उद्धार करोगे, ये मानिक नगर तुम्हारे नाम से प्रसिद्ध होगा और लोग यहाँ पर आके तुम्हारे दर्शन करेंगे, तुम दत्त के अवतार बनोगे, ये मेरा आशीर्वाद है तुम्हें। इस प्रकार Shirdi के Sai Baba ने Manik Prabhu जी को आशीर्वाद दिया।